इसमें कह रहा which of the following process is reversible, कौन सा रिवर्सिबल प्रोसेस होता है जी? आइसोथर्मल, ठीक है, transfer of heat conduction, transfer of heat radiation नहीं, आइसोथर्मल होता है। इसका एग्जाम्पल बताओगे? एग्जाम्पल ही तो वही होता है। सिलेबस को कैसे रिड्यूस किया गया देख रहे हो, बोलो जी। ठीक है, हम लोग 48 पे आ गए। 48 का जो होगा सी ऑप्शन करेक्ट होगा, याद रखे रहना। इसका जो एग्जाम्पल है वो है कार्नोट साइकिल और हीट इंजन, समझे?